पूरी दुनिया अमेरिकी राश्रुपती डॉनल्ड ट्रॉम्प से भारतिय प्रधानबंत्री नरेंद्र मोधी की मुलाकात का इंतजार कर रही है राश्रुपती बनने के बाद डॉनल्ड ट्रॉम्प दो बार नरेंद्र मोधी को फोन कर चुके हैं और अब वाइट हाउस द्वारा बयान जारीकर कहा गया है कि ट्रम्प इस साल मोधी की मेजबानी करना चाहेंगे वाइट हाउस ने एक बयान जारीकर कहा राश्ट्रपती ट्रम्प ने कहा है कि वो साल के आखर में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की मेजबानी करने को उत्सुख है वाइट हाउस द्वारा जारी बयान के अनुसार ट्रम्प ने मोदी के आर्थिक सुधार एजेंटे का समर्थन किया है और भारत के लोगों के प्रती गहरा सम्मान व्यक्त किया है गौरतलब है कि दो दिन पहले ही ट्रम्प ने मोदी को फोन कर विधान सभा चुनाव में बीजेपी को मिली जीत के लिए बधाई दी थी ये तीसरी बार था जब मोदी और ट्रम्प ने फोन के जरिये एक दूसरे से बात की फोन पर दोनों ने ताओं की पहली बात चीत नवंबर में ट्रम्प के राश्ट्रोपती चुने जाने के बात हुई थी दूसरी बार ड्रम और मोधी की बाची 24 जन्वरी को हुई प्रम्प ने मोधी को फोन किया और वैश्विक आतंकवाद के खिलाफ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ने की बात कही हाला कि वाइट हाउस ने कोई तारी नहीं बताई लेकिन इतना तय है कि इस साल के आखरी में मोधी अमेरिका का दौरा करेंगे इससे पहले दोनों नेता जुलाई में जर्मनी में होने वाली G20 समिट में मिलेंगे NMF News की रिपोर्ट